हेलो एवरीवन, जय हिंद सभी को। तो मैं गोपाल शर्मा एक बार फिर से आप सभी का welcome करता हूं upsc prelims marathon series Hindi में। तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं mensuration 2D, जो कि CSAT का पार्ट रहेगा, जिसमें मैं आप लोगों को फॉर्मुलेज वगैरह सिखाऊंगा और क्वेश्चंस भी हम लोग करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक। इसमें हम लोग mensuration 2D पढ़ेंगे। तो let's start. Area and perimeter में, या हम ये कह दें कि एरिया और पेरीमीटर जो है वो mensuration 2D का पार्ट है, टू डायमेंशनल mensuration का पार्ट है, 2D का। ठीक है, अब मेरी बात को सुनिएगा, समझिएगा सभी लोग। mensuration 2D का पार्ट है और 2D mensuration में हमारे पास क्या क्या आता है पहले समझ लीजिए। सबसे पहले आता है ट्रायंगल्स, जिनको हम त्रिभुज कहते हैं। क्या कहते हैं? त्रिभुज। त्रिभुज में भी कौन कौन से? इक्विलेटरल ट्रायंगल, त्रिभुज, यानी कि जिसमें सबसे पहला हम ले लेते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल, इक्विलेटरल ट्रायंगल जिसको हम हिंदी में कहते हैं समबाहु त्रिभुज। दूसरा आता है आइसोसेलेस, आइसोसेलेस ट्रायंगल, यानी कि सम द्विबाहु, समद्विबाहु त्रिभुज। तीसरा आता है हमारा स्केलिन ट्रायंगल, जिसको हम विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं, विषमबाहु, विषमबाहु त्रिभुज। चौथा आता है right angled triangle, right angled triangle यानी कि समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज। तो ये चार त्रिभुज हमको यहां पर पढ़ने होते हैं। उसके बाद आता है क्वाड्रिलेटरल, क्वाड्रिलेटरल जिसको हम चतुर्भुज कहते हैं। क्या कहते हैं? चतुर्भुज। और फाइनली लास्ट में आता है हमारे पास, अच्छा इसमें कौन कौन से आते हैं? सबसे पहला स्क्वायर यानी कि वर्ग, फिर आता है रेक्टेंगल, रेक्टेंगल यानी कि आयत, तीसरा आता है हमारा रोम्बस समचतुर्भुज, चौथा आता है पैरेललोग्राम, जिसको हम समांतर चतुर्भुज कहते हैं, समांतर चतुर्भुज। पांचवा आता है हमारा ट्रेपीजियम। ट्रेपीजियम को हम समलंब चतुर्भुज कहते हैं। क्या कहते हैं? समलंब चतुर्भुज कहते हैं। ठीक है। फिर यहां पर हम सर्कल के बारे में पढ़ेंगे एंड सेमी सर्कल के बारे में पढ़ेंगे, सर्कल के बारे में और सेमी सर्कल के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, ये है हमारा पूरा सिलेबस जो हमें आज पूरा पढ़ना है और कंप्लीट करना है। एरिया और क्वेश्चंस भी करने हैं, एरिया एंड पेरीमीटर से रिलेटेड रहेगा। ठीक है, एरिया एंड पेरीमीटर से रिलेटेड ये रहेगा। डन। इसको हम क्या कहते हैं? वृत्त तथा अर्धवृत्त, वृत्त तथा अर्धवृत्त, वृत्त तथा अर्धवृत्त। तो सबसे पहले मैं शुरुआत कर रहा हूं ट्रायंगल से। ट्रायंगल्स में भी सबसे पहले आता है हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल, इक्विलेटरल ट्रायंगल यानी कि समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज एक ऐसा त्रिभुज होता है, समबाहु त्रिभुज एक ऐसा त्रिभुज होता है जिसकी सभी भुजाएं समान होती हैं। ये भी ए, ये भी ए, ये भी ए, और सभी कोण 60 डिग्री के हुआ करते हैं। कितने डिग्री के? 60 डिग्री के कोण हुआ करते हैं। तो इसमें हमें चाहिए सबसे पहले पेरीमीटर। पेरीमीटर का मतलब हो गया परिमाप, पेरीमीटर का मतलब हो गया परिमाप। तो परिमाप का मतलब होता है सभी भुजाओं का योग, sum of all sides, sum of all sides. तो यहां पर सभी भुजाएं जो है वो ए, ए और ए है और मुझे उनका योग चाहिए, तो मेरा जो पेरीमीटर हो गया वो कितना हो जाएगा? 3a हो जाएगा। दूसरा आएगा एरिया।
एरिया का मतलब क्षेत्रफल, एरिया का मतलब हो गया क्षेत्रफल, और क्षेत्रफल जो है इसका होता है √3/4 मल्टीप्लाई बाई ए स्क्वायर। तो ये हो गया इसका क्षेत्रफल। ठीक है, वेरी गुड आफ्टरनून। ये इसका क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल हो जाएगा। ठीक, उसके बाद दूसरा है आइसोसेलिस ट्रायंगल। दूसरा है आइसोसेलिस ट्रायंगल, जिसको हम क्या कहते हैं, सम द्विबाहु त्रिभुज। सम द्विबाहु त्रिभुज। सम द्विबाहु त्रिभुज का मतलब ये हुआ कि जिसकी दो भुजाएं समान हो, जिसकी दो भुजाएं समान हो उसके सामने के दो कोण भी समान हो। इसके सामने थीटा, इसके सामने ये थीटा हो गया। ठीक, तो यहां पर दो भुजाएं समान है तो मैंने मान लिया ए ए और ये है बी। तो इसका पेरीमीटर, इसका जो पेरीमीटर होगा यानी कि परिमाप जो होगा, परिमाप होगा इसका a plus a plus b, यानी कि 2a plus b, 2a plus b। ठीक है, पहली चीज। दूसरा इसमें एरिया यानी कि क्षेत्रफल, इसका जो क्षेत्रफल होगा, एरिया होगा, वो होगा b by 4 under root 4a square minus b square, b by 4 under root 4a square minus b square. Clear? ये समद्विबाहु त्रिभुज के लिए होगा। तीसरा आता है हमारा, तीसरा आता है स्केलन ट्रायंगल। स्केलन ट्रायंगल जिसको हम विषम बाहु कहते हैं। क्या कहते हैं? विषम बाहु त्रिभुज। विषम बाहु त्रिभुज का मतलब ये हुआ विषम बाहु त्रिभुज का मतलब ये हुआ ए बी सी, ये ए है, ये बी है और ये क्या है, सी है। ठीक है, ए है, बी है और सी है। ए बी सी, इन सभी में एंगल्स अलग अलग होते हैं। ये थीटा 1 हो गया, ये थीटा 2 हो गया, ये थीटा 3 हो गया, अलग अलग। तीनों भुजाएं भी अलग होती हैं और तीनों एंगल भी अलग होते हैं। तो यहाँ पर इसका जो पेरीमीटर होगा, यानी कि पेरीमीटर का मतलब होगा परिमाप, है ना, परिमाप का मतलब हो गया सभी भुजाओं का योग, तो A plus B plus C। Perimeter का मतलब हमेशा एक ही चीज होती है, सभी भुजाओं का योग। दूसरा, इसका जो एरिया होता है वो होता है Heron's formula, under root S, S minus A, S minus B और S minus C। जहां पर S का मतलब होता है सेमी पेरीमीटर, तो वो हमेशा होगा A plus B plus C by 2। तीनों भुजाओं को जोड़ दो और उनका आधा कर दो, जिसको हम सेमी पेरीमीटर कहते हैं। सेमी का मतलब होता है आधा, तो इसको बोलते हैं अर्ध परिमाप। अर्ध परिमाप क्या कहते हैं? अर्ध परिमाप कहते हैं। ठीक है, इतना समझ में आ गया सभी को। <clears throat> चलो, स्केलन ट्रायंगल हो गया। स्केलन के बाद हम आते हैं अब राइट एंगल ट्रायंगल पर। राइट एंगल ट्रायंगल पर, राइट एंगल ट्रायंगल पर, राइट एंगल ट्रायंगल का मतलब हो गया समकोण त्रिभुज। क्या हो गया? समकोण त्रिभुज। समकोण त्रिभुज का मतलब क्या है कि यहां पर एक राइट एंगल बनेगा, राइट एंगल बनेगा। राइट एंगल के सामने ये होता है हाइपोटेनस, जिसको हम कहते हैं कर्ण। कर्ण। अगर एंगल यहां बनता है थीटा, तो ये होगा परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर, और ये होगा बाकी का बचा बेस। बेस को हिंदी में आधार कहते हैं, और परपेंडिकुलर को हिंदी में लंब कहते हैं। क्या कहते हैं? लंब। तो राइट एंगल ट्रायंगल में सबसे पहला तो पाइथागोरस थ्योरम लगती है। हर राइट एंगल ट्रायंगल को पाइथागोरस जी की थ्योरम से होकर गुजरना पड़ता है। अगर सही है तो बढ़िया बात है, नहीं है तो फिर गलत है। पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है? कहती है हाइपोटेनस का स्क्वायर, हाइपोटेनस का स्क्वायर बराबर perpendicular square, perpendicular square plus base का स्क्वायर, प्लस बेस का स्क्वायर। हाइपोटेनस का square is equals to perpendicular square plus base का स्क्वायर, ठीक, प्लस बेस का स्क्वायर, यानी कि कर्ण का वर्ग बराबर लंब वर्ग, लंब वर्ग प्लस आधार वर्ग, प्लस आधार वर्ग, ठीक है। हाइपोटेनस का square is equals to perpendicular square plus base square, पहली चीज। दूसरा, इसका जो एरिया होता है यानी कि क्षेत्रफल, एरिया यानी कि क्षेत्रफल, क्षेत्रफल इसका होता है 1/2 बेस इंटू हाइट। हाइट भी हम इसी को बोलते हैं, इसी का दूसरा नाम हाइट है यानी कि ऊंचाई। तो हिंदी में इसे लिखना चाहें तो 1/2 आधार गुणा ऊंचाई, आधार गुणा लंब कह लो या ऊंचाई कह लो, ये हो गया हिंदी में, ठीक है। क्लियर? यहां तक किसी को कोई दिक्कत समस्या अगर हो तो बताइए। ओके, चलिए, समकोण हो गया, एरिया कर लिया। अब आते हैं हम क्वाड्रिलेटरल्स यानी कि चतुर्भुज की तरफ। क्वाड्रिलेटरल्स यानी कि चतुर्भुज। चतुर्भुज में हमें क्या सीखना है? सबसे पहला हमारा होगा पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम जिसको हम समांतर चतुर्भुज कहते हैं। समांतर चतुर्भुज। समांतर चतुर्भुज का मतलब ये हुआ A B C D, ये एक समांतर चतुर्भुज है। अब हम आते हैं एक एक करके इसकी प्रॉपर्टीज पर। तो property number 1, opposite sides are equal and parallel. Opposite sides are equal and parallel. सम्मुख भुजाएं बराबर तथा समांतर होती हैं, तथा समांतर होती है। सम्मुख भुजाएं बराबर तथा समांतर होती हैं, यानी कि इसके सामने ये और इसके सामने ये बराबर होंगे, है ना। अगर मैंने इसको A बोल दिया तो ये भी A होगा, ये B बोल दिया तो ये भी B होगा। ठीक। दूसरा point, opposite angles are equal. जो सम्मुख कोण समान होते हैं, समान होते हैं, यानी कि एंगल A अगर थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होगा, अगर ये अल्फा है तो ये भी अल्फा होगा। ठीक है। पॉइंट नंबर तीसरा, इसका पेरीमीटर यानी कि परिमाप, इसका परिमाप होता है 2 ब्रैकेट में a plus B, क्योंकि आप जब सबको जोड़ोगे तो a में a जुड़ेगा, b में b जुड़ेगा, तो 2a plus 2b, 2 common ले लीजिए, तो 2 कॉमन लेने के बाद a plus b बचेगा परिमाप। फोर्थ, एरिया, इसका एरिया यानी कि क्षेत्रफल, इसका क्षेत्रफल होता है base into height, base into height, यानी कि आधार गुणा ऊंचाई, आधार गुणा ऊंचाई, ठीक है, आधार गुणा ऊंचाई। ये तो हुआ आपका पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम के बाद नंबर है रेक्टेंगल का। रेक्टेंगल, रेक्टेंगल जिसको हम आयत कहते हैं, आयत कहते हैं। आयत कैसा होता है? A B C D, 90 90 90 90 सारे, ठीक है। तो सबसे पहला point, opposite sides are equal. Opposite sides कैसी है? इक्वल है, यानी कि सम्मुख भुजाएं समान होंगी, सम्मुख भुजाएं समान होंगी। Number 2, all angles are 90 degree, all angles are 90 degree. सभी कोण समकोण होंगे, सभी कोण समकोण होंगे, सभी कोण समकोण होंगे। तीसरा point, diagonals are equal and bisects, diagonals are equal and bisects each other. विकर्ण परस्पर समान होते हैं, समान होते हैं तथा प्रतिच्छेद करते हैं, प्रतिच्छेद करते हैं, प्रतिच्छेद करते हैं। विकर्ण परस्पर समान होते हैं तथा प्रतिच्छेद करते हैं। यानी कि यहां पे लिख देता हूं, AC बराबर होगा BD के, AC बराबर होगा BD के, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, यानी कि AO, OB, OC, OD, ठीक है, ये सब बराबर हो जाएंगे। यहां से ये, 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 ये सभी कैसे होंगे, बराबर होंगे। ठीक है, ये वाला इसके बराबर और ये वाला इसके बराबर होगा। ठीक। Point number 4, diagonals are equal and bisects each other. विकर्ण परस्पर समान होते हैं तथा प्रतिच्छेद करते हैं। क्या करते हैं? प्रतिच्छेद करते हैं। अब आगे सुनिए, डायगोनल्स की बात हो गई, ठीक है। बात करते हैं इसके पेरीमीटर की, यानी कि परिमाप की। पेरीमीटर यानी कि परिमाप, तो इसका जो परिमाप होगा, ये हमारी लंबाई होती है, लेंथ होती है, और इसे हम ब्रेथ कहते हैं, चौड़ाई। तो परिमाप होता है 2L plus B। पांचवा पॉइंट एरिया, एरिया यानी कि क्षेत्रफल, क्षेत्रफल होता है L into B। और यहाँ पर छठवां पॉइंट है डायगोनल। डायगोनल कितना लंबा होता है? तो डायगोनल होता है under root L square plus B square, लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर। ठीक है, यहां तक समझ में आ गया सभी को? क्लियर है? तो ये हो गया आयत। आयत के बाद अगला नंबर है स्क्वायर का। अगला नंबर है स्क्वायर का, यानी कि जिसको हम वर्ग कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्ग। A B C D, वर्ग। तो वर्ग में सबसे पहला पॉइंट सबसे पहला पॉइंट है all sides are equal, all sides are equal, सभी भुजाएं समान होती हैं। सभी भुजाएं कैसी होती हैं? समान होती हैं। दूसरा, ऑल एंगल्स are 90 degree, सभी कोण समकोण, सभी कोण समकोण होते हैं। सभी कोण समकोण होते हैं। सभी कोण कैसे होते हैं? समकोण होते हैं। तीसरा, diagonals are equal and bisects each other at 90 degree। समकोण सॉरी विकर्ण बराबर होते हैं और एक दूसरे को परस्पर 90 डिग्री पर काटते हैं। किस पर काटते हैं? 90 डिग्री पर काटते हैं। तो यहाँ लिख लीजिएगा, विकर्ण परस्पर बराबर होते हैं, बराबर होते हैं तथा समकोण पर प्रतिच्छेद करते हैं, प्रतिच्छेद करते हैं। विकर्ण परस्पर बराबर होते हैं तथा समकोण पर प्रतिच्छेद करते हैं। ठीक है। उसके बाद इसका परिमाप यानी कि पेरीमीटर, पेरीमीटर यानी कि परिमाप, परिमाप होता है इसका, सभी भुजाएं बराबर होती हैं तो ये भी ए है, ये भी ए है, ये भी ए है और ये भी ए है, सारी भुजाएं बराबर हैं तो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? 4a। पांचवा होता है हमारा एरिया, एरिया हो जाएगा ए स्क्वायर, जो भी भुजा है उसका स्क्वायर। छठवा होता है इसका डायगोनल, तो इसका डायगोनल होता है √2 मल्टीप्लाई बाई ए, √2 multiply by A। ठीक है भाई, समझ में आ रहा है? कमेंट नहीं आएंगे, कमेंट कर दिया करो ताकि पता चलता रहे। डन। चलिए, स्क्वायर हो गया, पैरेललोग्राम हो गया, रोम्बस की बात कर देते हैं फटाफट। रोम्बस, रोम्बस जिसको हम समचतुर्भुज कहते हैं, समचतुर्भुज, ए बी सी और डी। समचतुर्भुज में पहला पॉइंट है ऑल साइड्स are equal, इसकी सभी भुजाएं बराबर होती हैं। ऑल साइड्स are equal, सभी भुजाएं समान होती हैं, समान होती हैं, सभी भुजाएं समान होती हैं। दूसरा, opposite angles are equal, opposite angles are equal, सम्मुख कोण, सम्मुख कोण समान होते हैं, सम्मुख कोण समान होते हैं। ठीक है, इसमें अपोजिट एंगल्स, अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, अगर ये अल्फा है तो ये भी अल्फा होगा। ठीक है, ये भी अल्फा होगा। तीसरा, डायगोनल्स Diagonals intersect at, bisect नहीं लिखा है मैंने इस बार, ध्यान देना, बाइसेक्ट नहीं लिखा है, intersect at right angle, diagonals intersect at right angle. Diagonals मतलब यहां से यहां और यहां से यहां इंटरसेक्ट करेंगे, यानी कि ये 90 पर 90 बनेगा बस, ठीक है। ये वाला पार्ट इसके बराबर, ये वाला पार्ट इसके बराबर, ठीक है। आप लिख सकते हैं इसको, बाइसेक्ट लिख सकते हैं, diagonals bisects each other, bisects each other at right angle. विकर्ण परस्पर समकोण पर प्रतिच्छेद करते हैं, प्रतिच्छेद करते हैं। क्या करते हैं? प्रतिच्छेद करते हैं। पॉइंट नंबर 4, इसका पेरीमीटर भी वही रहता है, 4A, area 1/2 D1 multiply D2, जहां पर D1 and D2 are the diagonals. क्या है? विकर्ण है। तो विकर्ण की लंबाई पता होगी तो हम आसानी से निकाल लेंगे, ठीक है, आसानी से निकाल लेंगे। और कई बार इसकी साइड निकालनी पड़ती है, क्या निकालनी पड़ती है? साइड। तो 1/2 under root D1 square plus D2 square, यानी कि भुजा निकालनी हो तो ये हो जाएगा। चलिए, तो अभी तक मैंने आपको लगभग सभी के बेसिक्स लगभग लगभग बता दिए हैं। अभी ट्रेपीजियम रह गया है तो परेशान ना हो, वो भी मैं आपको बता दूंगा। पहले आप इस सवाल से शुरुआत करें और पहला सवाल है आपके सामने स्क्रीन पर, इसको ज़रा ट्राई करें। मैं एक मिनट में वॉशरूम से आता हूँ, ठीक है।
ये क्या हो जाएगा 10, ये क्या हो जाएगा 3 और ये क्या हो जाएगा 10। अब समझो मेरी बात, अब तुम मेरी बात को यहाँ पर समझ जाओ।
हाँ भाई, आगे आंसर आया क्या? ओके, 13.52 सेकंड ऑप्शन जी शिवम का आ गया है, सुनीता का आ गया है, शुभम सिंह का आ गया है, दीक्षा का आ गया है। Let's see, देखते हैं क्या ये क्वेश्चन इतना ही टफ था। ABCD एक वर्ग है, क्या है? एक वर्ग है। वर्ग का विकर्ण दे रखा है हमको 5.2। हमें वर्ग का क्षेत्रफल चाहिए, तो हम जानते हैं एरिया ऑफ क्या? स्क्वायर। स्क्वायर का एरिया क्या होता है? स्क्वायर का एरिया होता है साइड का स्क्वायर, यानी कि भुजा का वर्ग। क्या होता है? भुजा का वर्ग। और भुजा हमारे पास नहीं है, हमारे पास भुजा मान लीजिए ए है, तो विकर्ण क्या होता है? A√2 होता है। कितना होता है? A√2। तो हमारे पास a√2 की वैल्यू 5.2 है, a की वैल्यू 5.2 डिवाइडेड बाई √2। आपको साइड का स्क्वायर चाहिए, यानी कि 5.2 डिवाइडेड बाई √2 का होल स्क्वायर। ठीक है, 5.2 का स्क्वायर कर लो, 5.2 का स्क्वायर कर लो, यानी कि 52 का स्क्वायर करना है। स्क्वायर करने का शॉर्टकट बताया, 2 ज्यादा है, 25 में 2 ज्यादा कर दो, 2704 हो गया और पॉइंट यहाँ आ जाएगा। √2 का कितना आएगा? 2। जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो 13 तो मेरे पास आएगा 13, तो 13 का एक ही ऑप्शन है, इसीलिए मैंने 13.52 लगा दिया और मेरा आंसर जो है वो सेकंड ऑप्शन बन गया। क्या बन गया? सेकंड ऑप्शन मेरा करेक्ट आंसर है, बिल्कुल सही। चलिए नेक्स्ट, अगला। 4 सेंटीमीटर भुजा वाली एक वर्गाकार शीट के चारों कोनों से 2 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के चाप के आकार के 4 टुकड़े काटे जाते हैं। शेष भाग का क्षेत्रफल बताइए। देखो, 4 सेंटीमीटर भुजा वाले एक वर्ग, तो 4 सेंटीमीटर भुजा हमने मान लिया, 4 सेंटीमीटर इधर भी है, 4 सेंटीमीटर इधर भी है, 4 सेंटीमीटर इधर भी है, 4 सेंटीमीटर इधर भी है और 4 सेंटीमीटर इधर भी है। ठीक है जी। कहता है चारों कोनों से 2 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के चाप, वृत्त हमारा ऐसा होता है, उसका एक पार्ट, एक हिस्सा जिसको हम चाप कहते हैं, कोई भी कोण लेके एक हिस्सा, ये जो होता है ये हमारी चाप होती है, आर्क जिसको हम बोलते हैं। तो हमने क्या किया, बचपन में आप लोगों ने गोले बनाए होंगे, कैसे बनाते थे आप लोग? आप स्केल लेते थे, स्केल रखा और टीचर ने बोला कि इसमें 3 सेंटीमीटर की चाप भर लो। कितने सेंटीमीटर की? 3 सेंटीमीटर की। तो आप स्केल लेते थे, ऐसे रखा और अपना कंपास ऐसे लगाया और 3 सेंटीमीटर तक कर दिया। फिर गोला बनाने के लिए ऐसे रखा और ऐसे घुमा दिया इस तरीके से, है ना। तो ये पूरा एक गोला बन जाता था और जिसकी रेडियस 3 सेंटीमीटर रहती थी चाप। ठीक है, ऐसे कह रहा हूं। अब यहां पर भी वही कहानी है, सेम, यहां पर भी सेम वही कहानी है। कहता है कि 2 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले, कितने सेंटीमीटर की चाप भरी गई है? 2 सेंटीमीटर की चाप भरी गई है। 2 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के चाप के आकार के 4 टुकड़े काटे जाते हैं। यहां पर रखा, काट दिया, यहां पर रखा 2 सेंटीमीटर, घुमा दिया, कट गया, यहां रखा, घुमा दिया, कट गया, यहां रखा, घुमा दिया, यहां रखा, घुमा दिया। आप लोग सोच रहे होंगे कि गुरुजी मिला के क्यों काट रहे हैं, बिल्कुल वहीं से क्यों मिला रहे हैं, ऐसा क्या कारण है? तो मैं आपको बता देता हूं कारण क्या है। ये पूरा 4 सेंटीमीटर भुजा है, तो 2 सेंटीमीटर यहां से ऐसे नापा जाएगा और यहां से भी 2 सेंटीमीटर, तो बेटा ये बिल्कुल एक ही पॉइंट पर जाकर मिलेंगे, तभी टोटल 2 और 2 कितना हो गया, 4। ऐसे यहां, ऐसे यहां और ऐसे यहां। तो कहता है शेष भाग का क्षेत्रफल। अब शेष भाग हमारे पास बचा क्या है? हमारे पास शेष भाग ये वाला है, हमारे पास शेष भाग ये वाला है, ठीक है, ये वाला हमारे पास शेष भाग है। क्या है? शेष भाग है, ठीक। अब ये शेष भाग जो है इसका हमको चाहिए क्षेत्रफल। मुझे एक बात बताओ प्यारे बच्चों, इस स्क्वायर में से ये काटा गया है। अच्छा, यहां पर स्क्वायर में 90 डिग्री, 90 डिग्री, 90 डिग्री और 90 डिग्री होता है, होता है कि नहीं होता? होता है ना, ठीक है। अब स्क्वायर में से हमारा ये चार चाप काट के अलग कर दी गई हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि एरिया ऑफ स्क्वायर अगर मैं निकाल लूं, या पहले इन चाप को समझ लूं, आप ध्यान से देखो कि अगर एक गोला बनाया जाए और उसमें 90-90 डिग्री का, तो ये वाला हिस्सा यहां रख के देखो 90, एक हिस्सा ये रहा, एक हिस्सा ये रहा और एक हिस्सा ये रहा। मतलब इन चारों कोनों से मिलाकर चार हिस्से जो काटे गए हैं उनसे एक पूरा वृत्त बन रहा है, सर्कल बन रहा है। क्या बन रहा है? सर्कल। अब मैं क्या करूं, अगर मैं एरिया ऑफ स्क्वायर में से, एरिया ऑफ स्क्वायर में से माइनस कर दूं क्या, एरिया ऑफ सर्कल, क्या माइनस कर दूं, एरिया ऑफ सर्कल, सर्कल का एरिया माइनस कर दूं, किसका एरिया माइनस कर दूं, सर्कल का एरिया माइनस कर दूं, तो जो भी आएगा वो इस शेडेड पोर्शन का आंसर होगा। ठीक है, एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होगा, साइड का स्क्वायर यानी कि ए का स्क्वायर, और एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है, pi r square. A side है तो 4, 4 का स्क्वायर हो गया 16, पाई को पाई रहने दो क्योंकि ऑप्शन में हर जगह पाई है। रेडियस, रेडियस कितनी भरी जा रही है, 2, तो 2 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 4, तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा, 16 माइनस 4 पाई, यानी कि सेकंड ऑप्शन सही होगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा, सेकंड ऑप्शन हमारा सही होगा। ठीक है, डन है। नेक्स्ट अगला कहता है 32 सेंटीमीटर विकर्ण वाले वर्ग के आकार की एक पतंग 8 सेंटीमीटर वाले एक समबाहु त्रिभुज से जुड़ी हुई है। इसे बनाने में लगभग कितने कागज का उपयोग हुआ है, कितना कागज उपयोग किया गया है। देखो मैं आपको बताता हूं, आप पतंग को इमेजिन करो कैसा है। वर्गाकार है, सबसे पहली तो बात यह है, और इसके नीचे एक समबाहु त्रिभुज लगा। ये वर्ग है यानी कि ये स्क्वायर है, और ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है। कैसा ट्रायंगल है? इक्विलेटरल ट्रायंगल है, यानी कि समबाहु त्रिभुज है। तो कहता है कितना कागज इस्तेमाल हुआ है। तो अगर मैं एरिया ऑफ स्क्वायर मैं जोड़ दूं क्या, area of equilateral triangle, equilateral triangle. अगर मैं एरिया ऑफ स्क्वायर में इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया जोड़ दूं तो पूरी पतंग का एरिया आ जाएगा। किसका एरिया आ जाएगा? पूरी पतंग का एरिया आ जाएगा। कहता है 32 सेंटीमीटर विकर्ण, तो भैया विकर्ण दिया गया हमको 32, ए √2 का मान 32, तो ए का मान 32 बटे √2, तो इससे तो 32 बटे √2 का स्क्वायर कर दें अगर, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एरिया ऑफ स्क्वायर। 32 का स्क्वायर होता है कितना, 1024 होता है ना, 32 का स्क्वायर। 30 का कितना होता है 900, 1024 हो गया, ठीक है। 1024 को 2 से डिवाइड करूंगा 512 हो जाएगा। चलिए, plus area of equilateral triangle. अब सुनिए, 32 सेंटीमीटर तो ये हो गया, 8 सेंटीमीटर वाले त्रिभुज का समबाहु त्रिभुज, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, √3/4 ए स्क्वायर, ए मतलब 8, 8 का स्क्वायर कितना हो गया 64, कितना आ गया 16। तो हमारा आंसर होगा 16 √3, √3 का मतलब कितना है बेटा 1.732, 1.732। तो 512 में 1.732 को मुझे जोड़ना है, मल्टीप्लाई करना है। तो आप एक तो देख लीजिए यूनिट प्लेस से कर सकते हो, अदरवाइज क्या करो, अदरवाइज आप क्या कर सकते हैं, आप तुरंत ही यहाँ पर वो लगा सकते हैं डिजिट सम। क्या लगा सकते हैं, डिजिट सम लगा सकते हैं।
समझ में आ गया? बहुत बढ़िया। 93% अप्रॉक्स लोगों को कहानी जो है वो यहाँ पर समझ में आ गई, इसमें उनको कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं होगी। अब अगली कहानी जो है उसको बेटा मैं आपके साथ नहीं कराऊंगा। तो गाइस the topic is यानी वार्तालाप, यानी वार्तालाप। अच्छा हाँ, मैं जरा आपको वो इमेज और दिखा दूं ताकि आपको अगर थोड़ा बहुत कहीं डाउट भी लगे ना तो आपको यहाँ पर समझ में आ जाए।
हो गया, आ जाएगा 539 712, करेक्ट है। चलिए ठीक है, मान लेते हैं यही सही है। आगे बढ़िए, अगला सवाल ये रहा, इसको आप जरा 2 मिनट रुक के करिएगा, पहले इसको करिए। एक आयत की लंबाई और चौड़ाई के बीच का अंतर 23 मीटर है, यदि इसकी परिधि यानी कि पेरीमीटर 206 मीटर है तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात करिए। क्या ज्ञात करना है, क्षेत्रफल।
देखो, एक आयत की लंबाई और चौड़ाई के बीच का अंतर, लंबाई और चौड़ाई के बीच का अंतर है 23 मीटर, और इसकी परिधि यानी कि परिमाप, परिमाप क्या होता है 2L plus B, परिमाप होता है 2L plus B, परिमाप कितना है बेटा 206, कितना है 206। 2 से कट कर लो 103 बार, तो लंबाई प्लस चौड़ाई जोड़कर हो जाएगा 103, लंबाई माइनस चौड़ाई हो जाएगा 23। हमें क्या चाहिए? क्षेत्रफल। क्षेत्रफल का मतलब होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, है ना, लंबाई गुणा चौड़ाई। जोड़कर पता है हमको कितना है, ये 103 है, और घटाकर कितना है हमारे पास 23 है। आपको L और B अलग अलग चाहिए। बहुत ही सिंपल तरीका सिखाऊंगा मैं आप लोगों को, ठीक है। ये हो जाएगा 40 और ये हो जाएगा 63। मुझे कैसे पता चला मैं आपको बता देता हूँ। 25 20 इसका आंसर होगा। है कोई 25 20? जी हाँ, लास्ट। मैंने इसको कैसे किया इतना शॉर्ट, किस तरीके से मैंने इसको किया है, आइए आपको बताता हूँ। ठीक है, मैं बताता हूँ। मान लो मेरे दो बच्चे हैं, ठीक है, दो बच्चे हैं मेरे, उन दोनों को मिलाकर 103 रुपये देने हैं मुझे, दोनों को मिलाकर 103 रुपये देने हैं, ठीक है। कितना देना है? 103 रुपये देने हैं दोनों को मिलाकर, और दोनों के बीच में अंतर भी रखना है मुझे, 23 रुपये का अंतर रखना। तो अब ये आप सभी लोग जानते हो, मान लो आपके घर में आप लोगों को पॉकेट मनी दी जा रही हो, किसी को ज़्यादा मिल जाए किसी को कम मिल जाए, तो क्या हो जाता है, घमासान युद्ध हो जाता है, लड़ाई हो जाती है, है ना। तो उस घमासान से बचने के लिए मैंने दिमाग लगाया कि दोनों को मिलाकर 103 देने हैं, दोनों के बीच में डिफरेंस रखना है 23 का। कितने का डिफरेंस रखना है? 23 का डिफरेंस रखना है। तो मैंने क्या किया, तुरंत ही मैंने वो 103 रुपये में से 23 रुपये मैंने छुपा लिए दूसरी पॉकेट में। अब 103 में से 23 छुपा लिए तो बचे 80। कितने बचे? 80। 80 में मैंने 40 40 दोनों को दे दिए। छोटा वाला भाग गया। अब मेरे पास 23 रुपये जो छुपाए थे वो मैंने बस बड़े वाले को पकड़ा दिए कि ले बेटा ले जा। तो इसका 63 और इसका 40, तो 63 इंटू 40 कितना आ जाएगा? 2520। आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट, अगला सवाल ये रहा। एक आयताकार हॉल की लंबाई उसकी चौड़ाई से 5 मीटर अधिक है, यानी कि लंबाई उसकी चौड़ाई से 5 मीटर अधिक है, लंबाई बड़ी है चौड़ाई कम है। हॉल का क्षेत्रफल यानी कि L into B, L into B कितना है, 750 मीटर स्क्वायर है। कहता हॉल की लंबाई ज्ञात करें, तो हॉल की लंबाई मतलब L ज्ञात करना है, ठीक है जी। तो L इनमें से कोई एक होगा। हम क्या कर रहे हैं, हम ऑप्शन के थ्रू चलेंगे। अगर ये लंबाई है या ये लंबाई है या ये लंबाई है या ये लंबाई है, अगर मैंने इसको लंबाई माना कि भैया लंबाई 15 है, चूंकि लंबाई बड़ी है चौड़ाई से कितना, 5 मीटर, तो यानी कि चौड़ाई 10 होगी, तो गुणा करेंगे तो 150 आ रहा है, जबकि लाना कितना है, 750 लाना है। कितना लाना है, 750 लाना है, ठीक। तो हमने कुछ बड़ा नंबर सोचते हैं, ये नहीं है ऑप्शन में, मैंने ये वाला नंबर पकड़ लिया कि ये 30 है और चूंकि ये 5 बड़ी है तो ये छोटी होगी, 5 कितनी 25, और 25 3 75 होता है, तो यानी कि मेरा ऑप्शन नंबर 4 आसानी से लग रहा है और आंसर मेरा क्या आ रहा है, फोर्थ ऑप्शन आ रहा है, बहुत आसानी से, है ना, ठीक है ना, बोलो हाँ या ना। चलिए नेक्स्ट, अगला सवाल। एक त्रिभुज का आधार 15 सेंटीमीटर है, ऊंचाई 12 है। क्षेत्रफल से दोगुने त्रिभुज की ऊंचाई जिसका आधार 20 सेंटीमीटर है, तो बताइए क्या होगा। हमें क्या निकालनी है, ऊंचाई निकालनी है। क्या निकालनी, ऊंचाई। चलो ट्राई करो आप एक बार, आप लोग ट्राई करिए एक बार, फिर उसके बाद मैं बताता हूं कैसे आएगा। Give it a try please.
हम मेरी बात को बच्चों, हम लोग इस बात को जानते हैं कि गर्म हवा जो है वो क्या होती है, ऊपर।
और इसके साथ साथ
हो गया 30। देखिए एक त्रिभुज का आधार और ऊंचाई 15 और 12 है। कहता है the base of a triangle is 15, height is 12, the height of another triangle of double the area, मतलब पहले वाले से एरिया डबल हो। तो हमने इसका एरिया निकाला 1/2 बेस इंटू हाइट। अब इसके एरिया से डबल है, दो गुना है, किसका एरिया, एक दूसरे वाले का 1/2। फिर उसकी हमारे पास ऊंचाई हमें नहीं पता है, आधार 20 है, आधार 20 है, तो ऊंचाई यानी कि हाइट पता करनी है। तो एक काम करो, 1/2 1/2 कैंसिल आउट कर लो दोनों तरफ, है ना। 12 15 180, 180 का 2 में मल्टीप्लाई करो 360 बराबर 20 इंटू एच। तो मेरे हिसाब से ये कट जाएगा 18 टाइम्स, यानी कि 18 सेंटीमीटर उसकी हाइट होगी। कितनी, 18 सेंटीमीटर, 18 यानी कि सेकंड ऑप्शन सही है। चलिए नेक्स्ट अगला, यदि 8 सेंटीमीटर आधार वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल 8 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के समान है, ठीक है, तो त्रिभुज की संगत ऊंचाई, यानी कि इस बार हमको क्या बताना है, ऊंचाई हाइट बतानी है ट्रायंगल की।
अब आगे देखते हैं जरा नेक्स्ट कहानी को और थोड़ा सा और ज्यादा तो अगर मान लीजिए आपसे यहाँ पर पूछा जाए, आपसे पूछा जाए the process of
हो गया। देखो कहता है एरिया ऑफ ट्रायंगल जो है, एरिया ऑफ ट्रायंगल वो बराबर है किसके, एरिया ऑफ सर्कल के। एरिया ऑफ ट्रायंगल बराबर है एरिया ऑफ सर्कल के। एरिया ऑफ ट्रायंगल कैसे निकलेगा, 1/2 बेस इंटू हाइट, आधार गुणा ऊंचाई। तो आधार कितना है, 8 सेंटीमीटर, ऊंचाई हमको पता नहीं, निकालनी है। और ये कितना होता है पाई आर स्क्वायर, रेडियस कितना है इसका 8 सेंटीमीटर है, आर स्क्वायर मतलब 64, 2 से कटेगा 4 बार, हमें h चाहिए तो 4 से इसको काट लो 6 बार, तो h की वैल्यू कितनी आ जाएगी 16 पाई आ जाएगी। कितनी आ जाएगी 16 पाई, यानी कि थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा, थर्ड ऑप्शन 16 पाई हमारा करेक्ट आंसर होगा। ओके डन। चलिए नेक्स्ट अगला सवाल ये रहा, दो वृत्तों की त्रिज्याएं 5 सेंटीमीटर और 12 सेंटीमीटर है, तीसरे वृत्त का क्षेत्रफल दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के योग के बराबर है, तो तीसरे वृत्त की त्रिज्या क्या है? तीसरे वृत्त की त्रिज्या क्या है? दो वृत्तों की त्रिज्याएं 5 सेंटीमीटर और 12 सेंटीमीटर है, कितनी है 5 है और 12 है। तीसरे वृत्त का क्षेत्रफल दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के बराबर है, ठीक है। यानी कि दो हमने मान लिया पाई r1 square, भाई दो छोटे छोटे हैं, इन दोनों का एरिया बराबर है किसी बड़े के, है ना। दो छोटे छोटे हैं और इन दोनों का एरिया बराबर है किसी बड़े वाले के। हमने मान लिया कि ये छोटा वाला है तो पाई r1 square है, ये उससे बड़ा है तो पाई r2 square हो गया, और ये सबसे बड़ा है तो कैपिटल R square हो गया। ये तीनों बराबर है। अच्छा, पाई अगर कॉमन ले लिया जाए तो r1 square plus r2 square बराबर कैपिटल R square हो जाएगा। पाई इधर से ले लिया, पाई से पाई का हिसाब हो गया, पाई पाई, ये है 5 ये है 12, तो 5 का स्क्वायर प्लस 12 का स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर. 5 का स्क्वायर 25, 12 का स्क्वायर 144 are square. यहाँ से ये हटाओ, ये ले लो, कितना आ जाएगा 169 का रूट are, are का मान आ जाएगा 13, यानी कि ये रेडियस होगी 13। कितनी होगी 13। तो यही पूछा गया था तीसरे वृत्त की त्रिज्या क्या होगी। What is the radius of third, what is the radius of third नेक्स्ट अगला, the perimeter of a semi circular path. देखो semi circular path, semi circle क्या होता है, इस तरीके से होता है, अर्धवृत्त हम जिसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, अर्धवृत्त बोलते हैं। अब इस अर्धवृत्त में क्या है, इसका पेरीमीटर, तो मैं इसको लिख देता हूं, कई लोगों को शायद नहीं पता है। एरिया सॉरी सर्कल, और यहां लिख देता हूं सेमी सर्कल। दो चीजें हैं, वो छोटी छोटी सी है। इसका सरकमफ्रेंस जिसको हम परिधि कहते हैं, सरकमफ्रेंस, सरकमफ्रेंस यानी कि परिधि, इसकी जो परिधि है सर्कल की सरकमफ्रेंस यानी कि परिधि होती है 2 पाई आर, और इसका जो एरिया होता है यानी कि क्षेत्रफल, इसका जो एरिया होता है यानी कि क्षेत्रफल, इसका क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. Semi circle में जो सरकमफ्रेंस कह लो या पेरीमीटर कह लो, सरकमफ्रेंस नहीं बल्कि हम इसको पेरीमीटर ही कहेंगे, ठीक है। पेरीमीटर वो होता है 36/7 इंटू are radius, 36/7 into are, और एरिया जो होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर का आधा, हाफ। जैसे इस सवाल में हमें पेरीमीटर दे रखा है सेमी सर्कुलर पाथ का 36, तो पेरीमीटर क्या होता है 36/7 इंटू are perimeter होता है, जो कि दिया गया है कितना हमारे पास 36। 36 से 36 कट गया तो आर का मान हमारे पास आ गया 7 सेंटीमीटर। कितना आ गया आर का मान, 7 सेंटीमीटर। कहता है find the area of this semi circular path, तो इसका एरिया बताइए। तो इसका एरिया क्या होगा, पाई आर स्क्वायर का हाफ, तो पाई का मतलब 22/7, आर यानी कि रेडियस 7, 7 का स्क्वायर 49, अपॉन में कितना 2, तो 2 इधर चला जाएगा। 7 से इसको कट करो 7 बार, 2 से इसको कट कर लो 11 बार, 11 का 7 में मल्टीप्लाई होगा तो 77 मीटर स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि फोर्थ ऑप्शन हमारा आंसर बनेगा। पाइथागोरस का एक सवाल करा दे। पाइथागोरस पे क्या सवाल होता है बेटा, वो ज्योमेट्री में होता है। पाइथागोरस अभी जो आपने किया है ना, ये वाला, ये पाइथागोरस का ही था। 5 का स्क्वायर, 12 का स्क्वायर, are का स्क्वायर, ये पाइथागोरस का ही था।
ओके, चलिए ये हो गया, ये भी ठीक है। ये वाला करिए क्वेश्चन, ट्राई करिए, सेम उसी तरीके का है, पाइथागोरस वाले बेसिस पे ही है। करिए इसको ट्राई जल्दी से और बताइए क्या होगा इसका आंसर। हो गया। देखिए, दो वृत्त की त्रिज्याएं 10 और 24 सेंटीमीटर है। एक वृत्त की त्रिज्या जिसका क्षेत्रफल इन दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल का योग है। तो pi r1 square plus pi r2 square बराबर है पाई कैपिटल आर स्क्वायर। तो पाई कॉमन ले लेते हैं, r1 square plus r2 square बराबर पाई कैपिटल आर स्क्वायर। तो पाई से पाई का हिसाब हो गया, ये 10 है, 10 का स्क्वायर करेंगे 100 आएगा, 24 का स्क्वायर करेंगे 576 आएगा, बराबर कैपिटल आर स्क्वायर। तो ये हो गया 676 आर स्क्वायर. तो भैया आर निकालेंगे तो रूट ले लेंगे, तो कितना आएगा 26 आ जाएगा। कितना आ जाएगा 26, यानी कि फोर्थ ऑप्शन हमारा आंसर बनेगा। ठीक है, नेक्स्ट अगला सवाल ये रहा, यदि एक तार को एक वर्ग के आकार में मोड़ा जाए तो वर्ग का क्षेत्रफल 81 वर्ग सेंटीमीटर है। कितना है? 81 वर्ग सेंटीमीटर है। जब तार को अर्धवृत्ताकार आकार में मोड़ा जाता है तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करें। ये भी बढ़िया। एक तार है, एक वर्ग के आकार में मोड़ा जाए, यदि एक तार को एक वर्ग के आकार में मोड़ा जाए तो वर्ग का क्षेत्रफल 81 है। देखो वर्ग के आकार में आप जब मोड़ेंगे तो इसका क्षेत्रफल 81 है, 81 सेंटीमीटर स्क्वायर है। ये ए स्क्वायर की वैल्यू हुई कि नहीं हुई? तो ए यानी कि साइड की वैल्यू हो जाएगी 9, ये भी 9 है, ये भी 9 है और ये भी 9 है। 9 9 9 9, 9 चौक 36, यानी कि उस तार की लंबाई या पेरीमीटर अगर मैं देखूं तो इसका जो पेरीमीटर हो गया वो हो गया 9 चौक 36 सेंटीमीटर। कितना हो गया? 36 सेंटीमीटर। अब इसी को सीधा कर दिया गया, इसको खींच के सीधा कर दिया और क्या कर दिया गया? अर्धवृत्ताकार बना दिया गया, इस तरीके से बना दिया गया। तो बेटा ये 36 सेंटीमीटर लंबा था, तो अब भी ये यहां से यहां तक और इसको सब मिलाकर अभी भी ये 36 सेंटीमीटर ही रहेगा, यानी कि अब इसका पेरीमीटर भी 36 सेंटीमीटर होगा। कितना होगा पेरीमीटर? 36 सेंटीमीटर होगा। हमें चाहिए वृत्त का क्षेत्र, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। देखो पेरीमीटर इसका कितना होता है? 36/7 इंटू are बराबर 36, इससे ये कट गया, आर का मान आ गया 7, आर का मान 7 आ गया तो ये होता है पाई आर स्क्वायर का आधा, तो पाई की वैल्यू 22/7, आर का मान कितना है बेटा 7 का स्क्वायर 49, और उसका भी हमें आधा करना है। 7 से इसको 7 बार कट करो, 2 से इसे 11, और 11 का 7 में मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा? 77 सेंटीमीटर स्क्वायर। कितना आ जाएगा? 7 सेंटीमीटर स्क्वायर।
क्या बन जाता है? फ्रंट यहाँ पर बोलते हैं और उस वजह से यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर बारिश होना स्टार्ट हो जाती है दोनों साइड, इस तरफ भी इस तरफ भी। तो आई ऑफ साइक्लोन जो है यानी कि जो चक्रवात की आग है वहाँ पर।
डन। चलिए नेक्स्ट अगला, एक आयत का परिमाप 160 मीटर है और दोनों भुजाओं का अंतर 48 है। उस वर्ग की भुजा ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल इस आयत के क्षेत्रफल के बराबर है। ये बढ़िया सवाल है। एक आयत का परिमाप, आयत का परिमाप होता है 2L plus B, कितना है 160, L plus B का मान कितना आ गया 80, भाई 2 से कट जाएगा 80 बार, और दोनों भुजाओं का अंतर यानी कि दोनों में डिफरेंस जो है वो कितना है 48। उस वर्ग की भुजा ज्ञात करें जिसका क्षेत्रफल इस आयत के क्षेत्रफल के बराबर। तो भैया एरिया ऑफ रेक्टेंगल जो है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल आयत का क्षेत्रफल बराबर है एरिया ऑफ स्क्वायर में, एरिया ऑफ स्क्वायर के। कल सुबह, आज भी सुबह क्लास हुई थी, आप लोग नहीं आए, कल सुबह भी क्लास होगी। अभी दो क्लासेस का बैकलॉग था, तो 9 से 10:30 तक कल सुबह भी क्लास होगी और दोपहर में 2 से 3:30 बजे तक कल भी क्लास होगी। ठीक है, तो कल की क्लासेस का शेड्यूल ये है, तो कृपया करके देख लीजिएगा। मैं क्या कह रहा था, अच्छा एरिया ऑफ रेक्टेंगल बराबर है एरिया ऑफ स्क्वायर के। ठीक है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल बराबर है एरिया ऑफ स्क्वायर के। अब सुनिएगा ध्यान से बात को कि उस वर्ग की भुजा ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल आयत के क्षेत्रफल के बराबर है। आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ, और इसका कितना होता है, साइड का स्क्वायर। लेंथ इंटू ब्रेथ निकाल लें हम, यहां से L और B की वैल्यू निकाल लो, जोड़कर 80 रुपए देने हैं, दोनों के बीच डिफरेंस रखना है कितने का, 48 का। तो एक काम करते हैं, 80 में से 48 हटा दो, 32 बचे, 16 इसको दो, 16 इसको दो, और फिर बाकी के 48 जो बचे थे वो इसको दे दो। तो ये हो गया 64 और ये हो गया 16। जोड़ोगे तो 80 आएगा और घटाओगे तो 48 आएगा। तो 64 इंटू 16 बराबर साइड का क्या हो गया, स्क्वायर हो गया। हमें सिर्फ साइड चाहिए तो हटाओ यहाँ से रूट ले लो, कितना आएगा 8 और ये 4, कितना हो गया 32। तो ये जो साइड होगी वो 32 होगी। हमें यही पूछा गया था कि उसकी भुजा ज्ञात कीजिए कि भुजा कितनी होगी, तो भुजा हो गई हमारे पास 32। हो गया। चलिए नेक्स्ट, अगला ये क्वेश्चन आप लोग होमवर्क में रखिए, इसको ट्राई कीजिएगा, ठीक है। बाकी ज़्यादा क्वेश्चन बचे भी नहीं है, 3-4 ही क्वेश्चन है, तो तीनों चारों क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क में दे रहा हूँ। एक ये हो गया, 1 2 3, ठीक है, इसको करके आइएगा, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।